तो दोस्तों आज का टॉपिक है मन को जीते जीत आपनों कुछ नाम सुने होंगे ना जैसे कि मन जीत, मन प्रीत, जीतेंद्रिये, इंद्र जीत ये नाम सुने होंगे ना तो मन जीत पंजावी नाम है मन को जीतने वाला, मन प्रीत, मन से प्रीती रखने वाला, जीतेंद्रिये जिसने इंद्रियों को जीत रखा है इंद्रिजीत का मतलब भी ऐसा ही होता है तो नामों के बारे में कुछ और बात बात में करेंगे आज तो बात करते हैं मन को जीते जीत गुरुनानक के पास एक भूखा ब्रामण आया और बोला मैं तीन दिन से भुखा हूँ अगर मुझे थोड़ा आटा दाल चावल मिल जाए तो आपको बहुत कुन्नी मिलेगा गुरुनानक ने उस ब्राम्हन से लंगर में बैठ कर भोजन करने के लिए कहा लेकिन वह ब्राम्हन इसके लिए तैयार न हुआ उसने कहा कि मैं किसी का छुआ नहीं खाता अपना खाना मैं अपने आप पकाऊंगा अपने हाथों से चुलह बनाऊंगा लकडियां धोकर जलाऊंगा चावल दाल बिन कर साफ करूंगा ताकि मेरे हाथों कोई कीरा ना मर जाए तब खाना पकेगा और लोगों के पकाए भोजन में भला इतनी सुधता कहा तो गुरुनानक ने कहा कि ठीक है तुम पहले यहां मिट्टी खोद कर चुलह बनाओ अगर उसमें कोई कीरा मोकडा ना निकला तो मैं तुम्हें दाल जावलादी दे दूँगा ब्राम्हन ने एक जगा मिट्टी खोदी तो वहां कोई चीटिया निकलाई दूसरी जगा खोदा तो वहां दीमत निकलाया फिर तो उसने जहां जहां मिट्टी खोदी वहां वहां कोई न कीरा निकलाया इस पर ब्राह्मन बहुत सर्मिंदा हुआ क्योंकि अब तो उसे लगड़ा था कि वो मिटीयां खोद करके उसे चुला बना ही ना पाएगा क्योंकि जहां भी मिटी खोदो उसे कोई न कोई कुईरा मिल दाता था तो ब्रामन बड़ा सर्विंदा हुआ गुरुनानक ने उसे समझाया कि भाई याद रखो हम दोसरों के छुए भोजन को खाने से भरस्ट नहीं होते भरस्ट होते हैं अपने मन के विकारों और दोसों से मन में जो पुर्वाग्रह बैठा है मन में जो विचार है जो दुसित विचार बैठे है ना मन में जिससे हम दूसरों का बुरा सोचते हैं अहित करने को सोचते हैं वो सारे दोस उपनिसद का एक स्लोक है कि मन एवं मुस्यानां कारनं वंद मोक्षयो बंधाय विस्या सतंग मुक्तंग निर्विसियंग स्मृतंग हमारे धर्मिक उपनिसद हैं उसमें बड़े ज्ञान की बात हैं उसी का मंतरी था ये इसका मतलब होता है कि मन ही मनुस्य के बंधन और मोक्ष का कारण है विसिया सक्त मन बंधन है विसिया सक्त का मतलब है कि हम जब जीते हैं तो अक्सर दुनिया में सोचते हैं कि कास मेरे पास में कार होती, कार हो जाए तो हवाई जहाज होता बीच में हेलिकॉप्टर भी आता है लोग घर का सोचते हैं घर हो जाए तो फिर महल हो जाता महल हो जाता तो ऐसे वाले चार महल होते इस सहर में मेरे तो कितना अच्छा होता ये है विसिया सक्ति भोग विलास की बात है निर्विसय मन मुक्त माना जाता है कबीर ने कहा है कि नहाए ध्याए क्या भया जो मन मैल न जाए कहते हैं कबीर कि नहाए और धोए उससे क्या हुआ जो मन मैल न जाए मीन सदा जल में रहे धोए वास न जाए मचली तो हमेशा पानी में ही रहती है लेकिन मचली में एक महक होती है एक तरह की वास होती है कई लोगों को यह खुश वो अच्छी लगती है कई लोगों को अच्छी नहीं लगती तो वो जब ही मचली वगरत होते साफ करते हैं खाना पकाने इस पहले मचली पकाने इस पहले तो बार बार अपना हाद दिटरजंट से साबून से निमू से साफ करेंगे तो कभीर कहते हैं कि नहाने धोने से क्या होगा कि अगर मेरे मन का महल ना जाए क्योंकि उन्होंने एक्जाम्पल दिया कि मचली तो सदा पानी में ही रहती है तो वो तो बिल्कुल साफ सुतरी होनी चाहिए लेकिन उसमें भी तो गंदगी होती है उसकी सरीर में भी तो एक बद्बू एक महक होती है मनों वैज्ञानिकों ने कहा है कि मनुस्य पर मेहनत, रोग या आक्रमन का उतना असर नहीं पड़ता जितना व्यापक प्रभाव उसके अपने विचारों का पड़ता है तो मन में विचारों के प्रवाह का ज्यादा असर होता है हमारा मन ही हमारे अनुचित काड़ियों के लिए उत्तरगाई होता है संत्रित मन हमसे कोई भी अपराद करा सकता है अक्सर देखा जाता है कि हम अपने पर संयम, कंट्रोल नहीं रख पाते और तब कोई भी गलती कर बैठते हैं वास्तों में हम अपने मानसिक विकारों को समझ नहीं पाते और वे ही हमें अवनती है ना अब नती का मतलब क्या है? डाउन फॉल की ओर ले जाते हैं और इसके लिए हमें एकान चिंतन करना चाहिए हम स्मय विचार करें कि हमें क्या कमिया हैं हमने क्या गलतियां की हमारी क्या कमजूरियां है आपकी प्रगती के रास्ते में क्या रुकावटे हैं? जब आप सांती पुर्वक विचार करेंगे तो आपको ज्ञान हो जाएगा कि आपके कमजोडियां क्या है आलस्य, कुमार विया विभिन तरह के व्यसन या क्रोध, चिर्चिरापन और संयमित जीवन यही सब तो है लिंकन ने लिखा है कि सफलता तुम तभी प्राप्ट कर सक हो जब अपने विकार, मानसिक विकार तुम्हारी मन से निकल जाएंगे एक ऐसा ही विचार, एक विचारक ने कहा है कि मन की मलिन्ता को दूर करने के लिए नीती रूपी साबुन और निस्ठा रूपी पानी, अर्थात, सिधान्त और व्यवहार दोनों की आविसक्ता होती ह स्वामी रामा ने उजा जा ये प्रती दिन सवेरे स्नान करने के लिए नदी पर ही नहने जाते थे, किन्तो अब वो जाते समय कि सी ब्रामन, सिस्च के कंधे का सहारा लेते, और लौटे समय कि सूधर, सिस्च के कंधे का ब्राम्हन आप समझ रहे हो उचे जाती के होते हैं और सुद्र का मतलब है नीची जाती का होना तो उनके इस प्रकार के नियम को देख करके लोगों को आश्चाड़ी हुआ रहा नहीं का है ना लोगों का तो काम है कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना तो लोगों ने कहा क्या कहा कि स्वामी जी स्नान के बाद सुद्र का सहारा बात कुछ समझ में नहीं आये कि अगर आपने सुद्र का सहारा लिया, सुद्र को छुआ तो फिर से आपका सरीर मलिन हो गया, गन्दा हो गया तो फिर स्नान करने का क्या लाव स्वामी जी ने कहा कि अहंकार के दमन का उपदेश देने वाले को भी स्वैं भी अहंकार सुनी होना चाहिए है ना कि अगर मैं लोगों को उपदेश देता हूँ समझाता हूँ, सिखाता हूँ कि हमें घमंड नहीं करना चाहिए तो मेरे मन में खुद भी अहंकार नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा और सिर्फ उपदेश दूँगा तो इसका आसर तो होगा नहीं तो सनान करने से मेरा तन तो पवित्र हो जाता है लेकिन मन का मैल अहंकार जो है उसके साथ एका कार होने पर ही जाता है है ना मन का मैल अहंकार जो है छुद्रा ती छुद्र उसके साथ एका कार होने पर ही ये मैल जाता है इसलिए इसलिए सडीर की सुधी के बाद मन की पवित्रता के लिए मैं नित्य सूद्र का सहारा लेता हूं असपस्थ है जो व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में संपर्प में आए लोगों के बीच अपने अंकार, पुर्वाग्रहों और धारनाओं को दूर रख देता है और दूसरों से सीखने समझने का यत्म करता है जो दूसरों की जीवन में अपनी सम्मती निर्धारित करने एवं रास्ता चुनने की पूरी स्वतंत्रता देता है ऐसा व्यक्ति पहले के पिक्षा अधिक गड़े अंतर दिश्टी और अधिक व्यापक उदारता और अधिक उचे आनंद का अनुखों करेगा सुख और साफलता की एक ऐसी पगड़न्डी दिखाई देने लगेगी जो पहले उसकी आखों से ओजल थी इस तरह उसे नया रास्ता मिल जाता है अस्वस्थ है कि अहुंकार इर्षिया पुर्वाग्र आदी मानसिक विकारों को पनपने न दे बलकि उनसे अपनी रक्षा पहले करे किसने कहा है कि मन के भाव से ही पाप माना जाता है वचन या कर्म से नहीं पतनी और फुत्री के आलंगन में भाव की ही तो भिन्नता है विनुबा भावजी ने कि जब तक मन नहीं जीता जाता राग द्वेस सांत नहीं होते जब तक मनुसी इंद्रियों का गुलाम बना रहता है इसलिए सब से पहले मन को नियंतरित करने का भ्याज करें कारण ये है कि मनुसी ही मनुसी को भ्रमित करता है उसके कामों में और लक्ष उप्राप्ती में बाधक बनता है रुकावटें डालता है मन की गती बड़ी चंचल होती है बड़ी चंचल वह मनुसी की प्रगती में उसके महान बनने में रुकावटें डालता है मन इस्तिर नहीं रहता इसलिए मनुसी को विपरीद दिशा में मोरतेता है प्रिनाम यह होता है कि व्यक्ति अपने उद्देश से भटक जाता है किसी ने कहा है कि मन बड़ा चंचल है यदि काम ना हो तो इधर उधर भटकने अलगता है और अपने स्वामी को विनास मार में फंसा करके मार डालता है कहते हैं न कि खाली मन सैतान का घर खाली दिमाग सैतान का घर इसलिए तो कहते हैं तो उसे भक्ति की जंजीरों से जकर देना चाहिए किसे मन को नहीं तो वो सर्फ बनकर के डस लेता है बिच्छू बनकर के काट खाता है इसलिए मन पर नियंतरन रखकर उन्नती करने के लिए आगे बढ़ें यह एक ऐसा सत्य है जिसे अपनाने से प्रतिक विक्ति की उन्नती और सफलता सुनिश्चित होती है जब मनुसे आत्म सैयमी हो जाता है और मन पर नियंतरन कर लेता है तब उसे फ्रेम और सांती की प्राप्ति हो जाती है ऐसा व्यक्ति जब अपने लक्ष पाने का प्रयक्म करता है तब उसे सफलता की प्राप्ति होती है सत्य को प्राप्त करने के लिए असत्य का त्यार आवस्यक है बाग का माली पौधों की निराई गुराई इसलिए करता है निराई गुराई समझते हो ना आप वीडिंग करना है ना कि जो पौधे हम लगाते हैं उसके अलावा भी कुछ पौधे उसके आसपास उख जाते हैं जो मिर्टी में से हमारे लगाय हुए पौधे के हिस्से का निउट्रीशन यूज करते रहते हैं तो कभी-कभी तो ऐसा भी होगा कि आपने जो पौधे लगाए उसकी व्रिधी उसकी ग्रोथ कम हो रही है और उसके आसपास में जो खर पतवार है उसकी व्रिधी जादा हो रह सके हैं इसलिए ये करना जरूरी है इसी तरह हमें भी अपने मन के भगीचे की निराई कर विकारों को है ना ऐसे थोड़ जो की निगेटिव हैं जो हमें नुक्सान पहुंचाते हैं उन विचारों को उन विकारों को निकाल फिकना चाहिए तभी हमारी बुद्धी का पौधा समचित विकास पासकता है निर्मान के लिए त्याग की आवेसकता होती है यदि कुछ प्राप्त करना है तो कुछ न कुछ तो छोड़ना ही पड़ेगा न तो जल्दी मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ में जिसके जरीए मैं आपको मोटिवेट करने की कोशिस करूंगा और यह सिरीज का नाम है मोटिवेशन अनलिम्टेड क्या नाम है मोटिवेशन अनलिम्टेड मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करना फायदे में रहोगे